नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे सनातन हिंदू धर्म में स्त्रियों को सदैव ही मां lakshmi और देवी अन्नपूर्णा का प्रतिरूप माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि जिस घर की स्त्रियां सोलह श्रृंगार करती हैं और मन में ईश्वर के प्रति निष्ठा रखती हैं, उनके पति की आयु लंबी होती है और उनके पति का भाग्य भी उज्जवल होता है। सोलह श्रृंगार में सर की बिंदी से लेकर पाँव में पहने जाने वाले बिछिया तक के सभी गहनों को स्त्रियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। लेकिन आजकल की महिलाएं पैर में बिछिया पहनने को अधिक महत्व नहीं देती है। शायद उन्हें बिछिया के महत्व के बारे में पता नहीं होता है। कई बार महिलाएं बिछिया को गलत तरीके से भी पहन लेती है, जिसका नकारात्मक प्रभाव उनके सांसारिक जीवन पर पड़ता है। शास्त्रों में स्त्रियों के द्वारा पहने जाने वाले प्रत्येक गहने के विषय में बहुत ही महत्वपूर्ण नियम बताए गए हैं। पैर में बिछिया पहनने के पीछे आध्यात्मिक और वैज्ञानिक दोनों प्रकार के कारण होते हैं। साथ ही पैर में पहनी जाने वाली पायल का भी स्त्रियों के लिए बहुत अधिक महत्व होता है। स्त्रियों की पैर की पायल की आवाज से ही घर से नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाती है। स्त्रियों के pair ki bichiya उनकी कई प्रकार के संकटों से रक्षा करती है। साथ ही शास्त्रों के अनुसार स्त्री के pair ki bichiya से उसके पति का भाग्य जुड़ा हुआ होता है। यदि कोई स्त्री बिछिया को गलत तरीके से पहनती है तो ये उसके पति के लिए बिल्कुल भी शुभ नहीं माना जाता। इसका अशुभ प्रभाव उस स्त्री को और उसके पति को भुगतना पड़ता है। बिछिया को पैरों में अंगूठे के बाद तीनों उंगलियों में पहना जा सकता है। बिछिया पहनना स्त्रियों के मासिक चक्र को नियमित बनाता है, जिस वजह से बिछिया को वैज्ञानिक रूप से भी अत्याधिक फायदेमंद बताया गया है। वेदों और पुराणों की माने तो बिछिया को माता lakshmi का प्रिय श्रृंगार और सौभाग्य की निशानी के रूप में भी देखा जाता है। इसके साथ ही अन्य गहने पहनते हुए भी शास्त्रों के नियमों को ध्यान में रखना चाहिए। स्त्रियों को अपने सभी गहनों को lakshmi के समान ही पूजनीय समझना चाहिए और उन्हें अच्छी तरह से संभाल कर रखना चाहिए। लेकिन यदि किसी कारण से अगर गहने चोरी हो जाते हैं अथवा गुम हो जाते हैं तो इससे कई विशिष्ट प्रकार के संकेत मिलते हैं जो प्रत्येक स्त्री को अवश्य जान लेने चाहिए। इसीलिए आज हम आपको बताने जा रहे हैं पैर में बिछिया कैसे पहननी चाहिए और गहनों के खो जाने पर कौन से संकेत मिलते हैं। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट में जय मां lakshmi अवश्य लिखे। साथ ही वीडियो को लाइक करना न भूले।
सबसे पहले जानते हैं बिछिया पहनने के कौन से फायदे हैं। शास्त्रों के अनुसार बिछिया पहनने से सूर्य और चंद्र ग्रह को मजबूत किया जा सकता है। अगर स्त्री पैर में बिछिया पहनती है तो सूर्य और चंद्र ग्रह का अशुभ प्रभाव उसके पति के जीवन पर नहीं पड़ता है। किंतु आजकल स्त्रियों को इसकी जानकारी न होने के कारण वे पैर में बिछिया नहीं पहनती है, जिस वजह से उनके सांसारिक जीवन में क्लेश और अविश्वास की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। पति पत्नी में प्रेम कम होने लगता है और रिश्ता कमजोर होता जाता है। सूर्य और चंद्र ग्रह के अशुभ प्रभाव से पति को बार बार असफलता और निराशा का ही सामना करना पड़ता है, जिससे घर की आर्थिक स्थिति भी खराब होने लगती है। इसीलिए स्त्री को कभी भी अपने पैरों को सूना नहीं रखना चाहिए। कम से कम एक बिछिया तो अवश्य ही पहननी चाहिए। पैर में पहनी जाने वाली बिछिया चांदी की ही होनी चाहिए। कई महिलाएं सोने की अथवा स्टील या अन्य धातु से बनी बिछिया पैर में पहन लेती है, बल्कि ऐसा करना अशुभ होता है। पैर में पहनने के लिए चांदी को ही शुभ माना जाता है। अन्य धातु से बनी बिछिया पैर में पहनने से कोई लाभ प्राप्त नहीं होता है। चांदी को पैर में पहनने से रक्त संचार ठीक से होता है। हमारी अधिकांश ऊर्जा हाथों और पैरों के जरिए शरीर से निकल जाती है, जिससे थकान महसूस होती है। चांदी एक प्रतिक्रियाशील धातु है और यह शरीर से निकलने वाली ऊर्जा को वापस खींच लेती है। इसीलिए पैरों में चांदी से बनी बिछिया और पायल धारण करनी चाहिए। इसे पति पत्नी दोनों के सांसारिक जीवन पर शुभ प्रभाव पड़ता है। अन्य धातु की बिछिया और पायल पहनने से राहु और केतु का दुष्प्रभाव होता है। एक सुहागिन स्त्री को अपनी बिछिया कभी दूसरी स्त्री को नहीं देनी चाहिए। बिछिया स्त्रियों के सोलह श्रृंगार का हिस्सा है। इसे सौभाग्य का प्रतीक माना जाता है। यदि आप अपनी बिछिया किसी अन्य स्त्री को पहनने के लिए देती है तो आपका सौभाग्य आपसे रूठ जाता है। साथ ही किसी अन्य स्त्री की बिछिया भी किसी महिला को नहीं पहननी चाहिए। इससे पति पत्नी के रिश्ते पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। बिछिया को पहनते समय यह ध्यान में रखें कि बिछिया कभी ढीली नहीं होनी चाहिए, नहीं तो यह बार बार निकल जाती है अथवा यह गुम भी हो सकती है। बिछिया के गुम होने से शुक्र ग्रह प्रभावित होता है, जिससे पति की सेहत पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। साथ ही शास्त्रों के अनुसार बिछिया का गुम होना अच्छा संकेत नहीं माना जाता। इससे आपके घर की सुख शांति और समृद्धि पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। धन की हानि अथवा पति के व्यापार में नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए अपने पैर की उंगलियों में बिछिया ऐसे पहननी चाहिए कि वह कभी गिरे नहीं। धर्म ग्रंथों के अनुसार सोने के गहने का मिलना अथवा गुम हो जाना दोनों को ही अशुभ ही संकेत माना जाता है।
सोने का संबंध गुरु ग्रह से होता है, इसीलिए सोने के गुम होने से अथवा मिलने से गुरु ग्रह के अशुभ प्रभाव का सामना करना पड़ता है। और जिसकी कुंडली में गुरु ग्रह खराब स्थिति में होता है तो दुर्भाग्य पीछा नहीं छोड़ता है। शकुन शास्त्र के अनुसार pair ki bichiya, पायल तथा अन्य आभूषणों का खो जाना अशुभ संकेत होता है। उस व्यक्ति को कोई बुरी खबर सुनने को मिल सकती है। गले का हार खो जाने पर व्यक्ति को अपमान का सामना करना पड़ता है। हाथ का कंगन गुम हो जाए तो मानसिक तनाव निर्माण होता है। पायल का गुम होना दुर्घटना का संकेत होता है। नाक की नथ गुम होने पर बदनामी का सामना करना पड़ता है। इसीलिए महिलाओं को और पुरुषों को अपने आभूषणों को हमेशा ही संभाल कर रखना चाहिए। इसके साथ ही स्त्रियों को घर के अंदर पैर में पायल अवश्य ही पहननी चाहिए। पायल की ध्वनि से घर का वातावरण सकारात्मक ऊर्जा से भर जाता है। जो स्त्री पैर में पायल पहनती है, माँ lakshmi उस पर हमेशा अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखती है। इसीलिए पैर की पायल में घुंघरू अवश्य ही पहनने चाहिए। पति की लंबी आयु की कामना करने वाली सौभाग्यवती स्त्रियों को शुक्रवार के दिन वैभव lakshmi व्रत करना चाहिए और माँ lakshmi को bichiya अर्पण करनी चाहिए। इससे माँ lakshmi की कृपा उस स्त्री पर और उसके पति पर सदैव बनी रहेगी और घर में धन संपत्ति का आगमन होगा। तो दोस्तों, इस प्रकार से शास्त्रों में पैर में पहनी जाने वाली bichiya के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट में जय मां lakshmi लिखना न भूले। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद।